नमस्कार, Prince Civil Services की इस PT SPECIAL HISTORY SERIES के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है कि इस पीटी स्पेशल सीरीज़ में हम हिस्ट्री के UPSC लेवल के प्रश्नों का चैप्टर वाइज अभ्यास कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में, इसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए आज जो चैप्टर हमारे सामने है वो है post mauryan period. तो जैसा कि आपको पता होगा कि मैंने पिछले कुछ वीडियोस में आपसे मौर्य एम्पायर और उसके पहले के टाइम के चैप्टर्स को कवर किया है। तो आज हम पोस्ट मौर्य पीरियड या फिर मौर्य उत्तर काल या मौर्यों के बाद का समय जो है इतिहास में, उसको हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो जो भी विद्यार्थी स्टूडेंट जो ये नहीं जानते कि पोस्ट मौर्य एरा में क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए, या जो इनको रिवीजन नहीं है, मैं ब्रीफली आपको बताता हूँ कि जो मौर्य पीरियड है इंडियन हिस्ट्री का, वो जनरली आपका उसका टाइम माना जाता है 321 से लेकर एक सौ पिचासी बी सी, one eighty five B C. और इसके बाद मौर्यन एम्पायर जो है उसका डिक्लाइन हो जाता है और मौर्य वंश के अंतिम शासक को मार करके उन्हीं के सेना सेना के कमांडर और एक ब्राह्मण पुष्यमित्र शुंग ये आगे चलकर एक नए एम्पायर को, एक नए किंगडम को एस्टेब्लिश करते हैं और इनकी डायनेस्टी के अकॉर्डिंग इस किंगडम को कहा गया शुंग एम्पायर। क्या कहा गया? शुंग एम्पायर। और इसके बाद माना जाता है इस घटना के बाद इस एम्पायर के एस्टेब्लिश होते हुए कि 185 में मौर्य एम्पायर फिनिश हो चुका है और पोस्ट मौर्य एज स्टार्ट होती है। अब ये शुंग एम्पायर पाटलिपुत्र के आसपास एग्जिस्ट करता था। आगे चलकर यहाँ पर कण्व डायनेस्टी की भी कोई भी स्थापना होती है और कण्व के बाद ही सातवाहन एम्पायर दक्षिण भारत में महाराष्ट्र नासिक के आसपास के क्षेत्र में और आंध्र प्रदेश के क्षेत्र में इस्टेब्लिश होता है। और सातवाहना जब रूल कर रहे थे तो उसी समय भारत में पश्चिम क्षेत्र से, पश्चिमोत्तर क्षेत्र से इसी समय पर इंडो ग्रीक्स का अटैक भी देखने को मिलता है, जिसे हिंद यूनानी कहते हैं। इसी समय पर आपको पार्थियंस अटैक करते हुए दिखाई पड़ते हैं, इनको हम हिंदी में हिंद ईरानी कहते हैं। और इसी के साथ साथ आपको जो है शक ट्राइब जो है वो अटैक करती हुई दिखाई पड़ती है, हमको हून्स दिखाई पड़ते हैं और इसी के समय हमको कुषांस भी दिखाई पड़ते हैं। तो ये सभी घटनाएं जब तक होती रहती हैं तो इस टाइम को हम पोस्ट मौर्य एज के रूप में कंसीडर करते हैं। और जब यहाँ पर एक बार फिर से जिस तरह से मौर्यों ने एक बड़े साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक उसी प्रकार अराउंड 280 एडी के आसपास श्रीगुप्त नाम के एक व्यक्ति ने पाटलिपुत्र में गुप्त एम्पायर की नींव डाल दी और आगे चलकर चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त के टाइम तो ये एम्पायर एक बार फिर से मौर्य एम्पायर की तरह पूरे इंडिया में फैल गया। तो माना गया कि यहाँ से पोस्ट मौर्य पीरियड एंड हो जाता है और गुप्ता पीरियड या गुप्ता एरा स्टार्ट हो जाता है। तो आज का जो आपका चैप्टर रहने वाला है वो मौर्य के बाद और गुप्तास के पहले का जो ये सारी घटनाएं हैं इस पर बेस्ड रहेगा।
जैसा कि आपको दिख रहा है कि कई सारी डायनेस्टीज हैं, तो एक वीडियो में कवर करना मुश्किल होगा, तो हम इसको दो या जरूरत पड़ी तो तीन वीडियोस में कवर करेंगे। ठीक है, तो आज इसी के पहले वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन इस प्रकार से है कि भारत में विदेशियों के आगमन का सही कालानुक्रम क्या है, क्या क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, कैसे कैसे विदेशियों ने भारत पर आक्रमण किया। तो ये देखते हैं। सबसे पहला नाम आता है इसमें शक। तो मैंने अभी आपको बताया पोस्ट मौर्य पीरियड में आपको शक प्रवेश करते हुए दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, पोस्ट मौर्य पीरियड। हूण इसके बाद का टाइम है, तो ये नंबर वन पे मान लेते हैं फिलहाल, ये नंबर टू पे। ठीक है, तुर्क, ये तुर्क जो हैं ये आपको मिडाइवल इंडिया में दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर आपको पता है कि तराइन के दो बैटल हुए थे, एक मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, और तराइन के सेकंड बैटल में जब चौहान हार गए तो इसके पश्चात माना गया कि भारत में तुर्कों का आगमन हो चुका है, मुस्लिमों का आगमन हो चुका है, और सिर्फ तेरह वर्षों के बाद बारह सौ छह के आसपास यहाँ पर दिल्ली सल्तनत की स्थापना भी दिखाई पड़ती है, जो औपचारिक रूप से भारत में केंद्रीय तुर्की इस्लामिक साम्राज्य की स्थापना कर देता है। तो ये घटना ऑब्वियसली अभी तक जो क्रम देख रहे हैं वो सही दिया हुआ है, शक, हूण, कुषाण, हाँ, तुर्क। यूनानी, तो यूनानी अगर मैं आपको याद हो, मैंने जस्ट अभी बताया कि हिंद यूनानी जो है, इंडो ग्रीक्स, ये शक से पहले आने वाले शासक थे जिन्होंने भारत में प्रवेश किया पश्चिमोत्तर क्षेत्र से। हालांकि इनका संबंध पोस्ट मौर्य से है, तो ये क्रम तो सही है, बस यूनानी को उठा करके यहाँ डाल देना है शक के पहले। ठीक है, लास्ट में आर्य। अब आर्यों का संबंध आपको पता है वैदिक काल से है, जो पोस्ट मौर्य के काफी पहले की बात है, तो आर्यों को आपको इसके भी आगे डाल देना है। तो सही क्रम होगा क्या, आर्य, यूनानी, शक, हूण, तुर्क। अब देखिए कौन सा मैच कर रहा है, तो सेकंड ऑप्शन अगर आप देख पा रहे हैं तो आर्य, यूनानी, शक, हूण और तुर्क, ये ऑप्शन सही बैठ रहा है according to the chronological events of Indian history, right. So आपका उत्तर हो जाएगा इसमें क्या, बी। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। मौर्योत्तर काल के संदर्भ में विचार करना है, पोस्ट मौर्य एज के बारे में। चलिए देखते हैं क्या विचार करवाता है। इस काल में शुंग और सातवाहन शासक सत्ता में आए, राइट। तो मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कैसे कैसे कौन कौन से वंश अस्तित्व में आते हुए दिखाई पड़ेंगे। तो आपको लगभग एक, एक सौ पचासी, वन एटी फाइव बीसी के आसपास शुंग एम्पायर बनता दिखाई पड़ेगा, और अराउंड फिफ्टी बीसी के आसपास आपको सातवाहन एम्पायर बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो ये दोनों ही एम्पायर बिलोंग करते हैं पोस्ट मौर्य एज से, तो ये स्टेटमेंट क्या है, सही है। इसके बाद भारत और मध्य एशिया के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंध स्थापित हुए, कब, पोस्ट मौर्य एज में। क्या ये सही है? तो अगर आप देखें तो आपको मैंने बताया कि जो हिंद यवन है, इंडो ग्रीक्स या पार्थियंस, इंडो, इंडो आपके ईरानियन, या ये शक हून जो सेंट्रल एशिया से आए, ये सभी कहीं ना कहीं इस नॉर्थ वेस्टर्न पोर्शन से इंडिया में एंटर कर रहे हैं।
और ये सभी सेंट्रल एशिया और वेस्टर्न एशिया से आई हुई ट्राइब्स हैं। तो ऐसे में हुआ क्या कि फिर सेंट्रल एशिया और भारत के बीच कई तरह के व्यापारिक मार्ग भी खुल गए, ठीक है, और भारत और मध्य एशिया के बीच व्यापार भी बढ़ने लगा। तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, सही है, घनिष्ठ संबंध स्थापित हो गए। मध्य एशिया से आए शासकों में सबसे पहले कुषाण शासकों के राजाओं के नाम वाले सिक्के जारी किए। तो इसमें कह रहा है कि मध्य एशिया से जो आए शासक थे उनमें सबसे पहले कुषाण शासकों के ने राजाओं के नाम वाले सिक्के जारी किए। यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन है, कुषाणों का नाम सिक्कों में आता है लेकिन वो आता है सोने के सिक्के जारी करने में, कि भारतीय इतिहास में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले कुषाण हैं। जहां तक प्रश्न है कि राजाओं के नाम वाले सिक्के मतलब सिक्कों पर राजाओं का नाम लगा हुआ हो, लिखा हुआ हो, ऐसा श्रेय जाता है भारत में इंडो ग्रीक्स को, हिंद यूनानी शासकों को, क्योंकि वही पहले शासक थे जिन्होंने अपने नाम के सिक्के चलाना शुरू किया। इससे पहले हमको किसी सिक्के पर किसी शासक का नाम देखने को नहीं मिलता, वेदर इट इज अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य। तो यहाँ पर स्टेटमेंट ये इसके चलते गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार अगर आप देखेंगे तो आपका स्टेटमेंट वन और टू ये दोनों सही हैं, आपका उत्तर हो जाएगा ए। ठीक है, तो A will be the right answer. इसके बाद देखते हैं अगला स्टेटमेंट, अगला क्वेश्चन। मध्य एशिया के शासकों द्वारा भारत पर आक्रमण करने के कारणों के संदर्भ में आपको निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है, इसका आपको पता लगाना है। तो इन तीनों में से कौन से स्टेटमेंट सही है, किस बारे में? मध्य एशिया के शासकों द्वारा भारत पर आक्रमण करने के कारणों के बारे में। तो आप थोड़ा सा आप इसके बारे में समझ भी लीजिए ताकि आपका थोड़ा कॉन्सेप्ट एक बार फिर से रिवीजन हो जाए, क्लियर हो जाए। तो अगर हम पोस्ट मौर्य एज की बात करें तो मैंने आपको बताया कि एक तरफ तो आपके इस पाटलिपुत्र के मगध के क्षेत्र के आसपास आपको शुंग वंश का उदय होता हुआ दिखाई पड़ेगा, ठीक है, और इसके बाद कण्व और बाद में यहाँ पर सातवाहना का अस्तित्व दिखाई पड़ेगा, जो बाद में बहुत प्रसार करेंगे उत्तर की। फिलहाल आप देख रहे हैं कि मौर्य एम्पायर की तुलना में ये छोटे-छोटे एम्पायर्स डायनेस्टीज रूल कर रही हैं छोटे-छोटे प्लेसेस। अब इससे होगा क्या कि जो ये पोर्शन है जो हमेशा से वल्नरेबल रहा है, क्योंकि यहीं से सिकंदर भी आक्रमण करता हुआ दिखाई पड़ता है, यहीं से हमको सिक्स सेंचुरी के आसपास ईरानी वंश के, हखमनी वंश के शासक अटैक करते हुए दिखाई पड़ते हैं, डेरियस, ज़र्क्सीज वगैरह मैंने बताया था। तो वो तो दिखाई पड़ते ही हैं, लेकिन जैसे ही मौर्य साम्राज्य का पतन होगा तो इन छोटे-छोटे एम्पायर आपस में ही लड़ने भिड़ने में लग जाएंगे। तो ऐसे में ये मार्ग जहां से लगातार आक्रमण होते रहते थे, एक बार फिर से ओपन हो जाएगा, इनसिक्योर हो जाएगा, सिक्योरिटी खत्म हो जाएगी इस मार्ग से।
अब होगा क्या कि इसी समय कुछ और घटनाएँ भी होंगी। वो घटनाएँ क्या हैं? सबसे पहले इस पश्चिम एशिया के क्षेत्र में आपको पता है कि सिकंदर की मृत्यु हो जाती है और मृत्यु होने के बाद सेल्यूकस निकेटर जो है इस जगह पर शासन करता है, जिसको चंद्रगुप्त मौर्य हराता भी है। जब सेल्यूकस निकेटर की भी मृत्यु हो जाती है तो उसका साम्राज्य जो है दो भागों में बढ़ जाता है, जिसमें एक आप बोलते हैं इंडो ग्रीक और एक आप बोलते हैं पार्थियन या इंडो ईरानियन। अब ये दो साम्राज्य यहाँ पर स्थापित हो जाते हैं। साम्राज्य आपस में लड़ते रहते हैं, कई तरह की राजनीतिक अस्थिरता होती है और इसी बीच एक और घटना इसी समय होती है और वो ये होती है कि चीन में जो राजवंश शासन कर रहा था वो यहाँ पर एक दीवार का निर्माण करवाने लगता है। इसके चलते होता क्या है कि यहाँ पर मध्य एशिया में रहने वाली कई ट्राइब्स जो हैं ये अपने आप को इनसिक्योर महसूस करती हैं। यहाँ से चीन की सेनाएँ इसको हटाती हैं। तो ये सेनाएँ, ये जो ट्राइब्स हैं जिनमें शक भी शामिल है, इसमें एक ट्राइब यू ची भी शामिल है। ये वही यू ची ट्राइब है सेंट्रल एशिया की, जिसकी पाँच ब्रांचेस में से एक ब्रांच थी कुषाण, और इस कुषाण ने इन सभी बाकी चारों ब्रांचेस को हराकर मिला लिया आपस में और, और फिर भारत पर आक्रमण किया, अटैक किया, एक साम्राज्य की स्थापना की। तो ये शक हो या यूची ट्राइब हो, उस समय उस राजवंश के प्रभाव के चलते उनको वो प्लेस छोड़ना पड़ता है एक एक करके, और पहले वो इधर ना आने के चलते इधर आते हैं। तो जब वो शक इधर पहुँचते हैं तो इधर से हिंद यूनानी भारत की तरफ आक्रमण कर देते हैं और अपना साम्राज्य शिफ्ट कर लेते हैं इस जगह पर। पीछे पीछे इंडो पार्थियन या फिर आपके ईरानियन, ईरा, भारतीय ईरानी साम्राज्य भी स्थापित होता है। अब शक भी इसी के पीछे पीछे आते हैं और फिर कुषाण आते हैं। तो इस तरह से जो आक्रमण है वो आप समझ पा रहे हैं, एक तरफ सिकंदर के साम्राज्य का पतन होना, सेल्यूकस निकेटर के साम्राज्य का पतन होना, दूसरी तरफ जो है चीन की दीवार का बनना और उस मध्य एशिया की विभिन्न प्रकार की जातियों का, जनजातियों का पहले हिंद यवन के क्षेत्र में जाना और बाद में वहां से भारत में प्रवेश करना। तो इस तरह की घटनाएँ होती रहेंगी। और हिंद यवन का जो आक्रमण है वो शुंगों के समय दिखाई पड़ता है। शक बहुत लंबे समय के लिए भारत के क्षेत्रों में बस जाएँगे, कई अलग अलग ब्रांचेस बनाएँगे। और जो पोस्ट मौर्य एज है वहां पर आपको अमूमन शकों के बारे में और कुषाणों के बारे में विस्तार से पढ़ने को मिलता है। ठीक है, तो ये आपकी घटनाक्रम है। अब अगर क्वेश्चन को देखें तो आपको थोड़ा चीजें ज़्यादा क्लियर होंगी कि इन आक्रमणों का जो हो रहे थे पश्चिमोत्तर क्षेत्र से, उनका क्या उद्देश्य है। चीन की महादीवार का बनना, मैंने अभी बताया आपको कि चीन में कई तरह के राजनीतिक घटनाक्रम चल रहे थे, उसमें एक ये भी था कि चीन की महान दीवार बनती है और ऐसे में वो ट्राइब्स जो हैं इस तरफ प्रस्थापित हो जाती हैं। तो स्टेटमेंट क्या है, सही है। सेल्यूकस द्वारा स्थापित साम्राज्य का निर्बल होना, ठीक है, तो सेल्यूकस की मृत्यु के बाद उसका साम्राज्य दो भागों में बढ़ जाता है और कैसे हिंदू यूनानी भारत में प्रवेश करते हैं, उनमें आपस में क्या संबंध होते हैं मैंने आपको बताया, तो ये भी सही है।
अशोक के निर्बल उत्तराधिकारी, अब थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग हो सकता है, क्यों? क्योंकि देखिए अशोक के जो, अगर अशोक की बात करें तो उसके समय तक पूरे भारत में एक विशाल साम्राज्य की स्थापना हो चुकी थी और अशोक ने पश्चिमोत्तर क्षेत्र को भी मजबूत बना के रखा जहां से ये आक्रमण हुए थे। लेकिन अशोक के बाद जो उत्तराधिकारी आए वो उतने काबिल नहीं थे, वो उतने योग्य नहीं थे। अब इसके चलते हुआ क्या? उसके चलते हुआ ये कि मौर्य साम्राज्य का पतन हुआ, वो साम्राज्य कई छोटे टुकड़ों में बट गया और इसके चलते जो है पश्चिमोत्तर क्षेत्र जो बहुत ज़्यादा ऑलरेडी वल्नरेबल था पूरी तरह से क्या हो गया, वहां से सारी सुरक्षा खत्म हो गई। तो कहीं ना कहीं इन प्रवेश का कारण आपको यह भी दिखाई पड़ता है अशोक के निर्बल उत्तराधिकारी। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो आपके तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, आपका उत्तर क्या हो जाएगा बेटा, डी। ठीक है, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, आपको जब काफ़ी चीज़ें बैकग्राउंड की क्लियर होंगी तो आप बहुत इजीली सॉल्व कर लेंगे, और अगर आपका क्लास में ध्यान इधर उधर रहा होगा और बैकग्राउंड क्लियर नहीं होगा तो फिर आपको कहीं ना कहीं स्टेटमेंट में आपको UPSC एग्जाम में फंसने को मिल जाएगा कि आप फंस जाएंगे और इसके चलते या तो आप क्वेश्चन स्किप करेंगे या फिर आप क्या करेंगे, गलत गेस करेंगे और इसके चलते आपके मार्क्स कटेंगे, राइट। तो काफ़ी चीज़ों को इंटरकनेक्ट करके इसमें आपको आंसर निकाल सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में यूनानी आधिपत्य के संदर्भ में आपको निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है, राइट। नहीं, इस पर मिस नहीं करना जल्दबाजी में कि सही वाला ढूंढ के लगा दिया आप, ये नहीं करना है, ठीक है। तो कोई एक इन चारों में गलत है, तो ये देख लेते हैं। पहला कथन कह रहा है सर्वाधिक प्रसिद्ध यूनानी शासक मिनांदर था और बौद्ध, उसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। तो जिन्होंने पढ़ा है उनको पता होगा मिनांडर, जो मैं आपको हिंद यवन आक्रमण के बारे में बार बार जिक्र कर रहा हूँ, उन आक्रमणों को सबसे पहले भारत में करने वाला व्यक्ति था, उसका नाम था बेटा डिमेट्रियस। क्या नाम था? डिमेट्रियस। और ये डिमेट्रियस ही था जिसने पश्चिमोत्तर क्षेत्र में आपके आज के पाकिस्तान के क्षेत्र में आसपास जो है एक साम्राज्य की स्थापना कर ली थी भारत में, जिसे हिंद यवन साम्राज्य कहा गया। अब इन्हीं के एक सन इन लॉ हुए, दामाद हुए, उनका नाम मिनांडर था। मिनांडर इनसे चार कदम आगे बढ़ते हुए उस साम्राज्य को आज के मथुरा तक ले आए, ठीक है, और एक विशाल साम्राज्य की स्थापना इस पश्चिम भारत, पश्चिमोत्तर भारत में की। मिनांडर के विषय में एक और चर्चित चीज यह है कि मिनांडर जो है इनिशियली तो बौद्ध धर्म को उन्होंने नहीं माना था, लेकिन मिनांडर ने एक विवाद होता है मिनांडर का, और वो विवाद जो है बौद्ध भिक्षु नागसेन के साथ होता है, जहां पर मिनांडर उस नागसेन को चैलेंज करते हैं और जब दोनों के बीच वाद विवाद होता है तो मिनांडर जो है नागसेन से पराजित हो जाते हैं। और इस संपूर्ण घटना का जिक्र भी है कि मिनांडर ने इस पराजय के बाद किस तरह से बौद्ध धर्म को अपना लिया। तो इस पर एक बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ भी लिखा गया है मिलिंद पन्हो, और इसको हम बौद्ध ग्रंथों के अंतर्गत पढ़ते हैं पहले चैप्टर में। तो ये मिलिंद पन्हो का संबंध मिनांडर से ही है, और उसने किस धर्म को अपना लिया? बौद्ध धर्म को। तो उसने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। क्या सही बात है? बिल्कुल सही बात है। तो ये स्टेटमेंट क्या है? सही है। उसकी राजधानी शाकल थी। ये एक फैक्ट है जो आपको पढ़ने को मिलता है इस चैप्टर में कि उसने जो साम्राज्य स्थापित किया उसकी राजधानी क्या थी? शाकल।
इसके बाद कह रहा है यूनानी शासकों ने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। तो अभी क्वेश्चन इससे संबंधित आया था कि सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाला कौन था वंश? कुषाण वंश था। जबकि सबसे पहले राजाओं के नाम वाले सिक्के जारी करने वाला वंश कौन सा था? हिंद यूनानी वंश, इंडो ग्रीक डायनेस्टी। तो स्टेटमेंट क्या है बेटा? गलत है। उत्तर आपको मिल चुका है, फिर भी देख लेते चौथा, यूनानी शासकों ने रा, पर राजा पर नाम, सॉरी, यूनानी सिक्कों पर राजा का नाम होता था। सही बात है, मैंने बताया अभी आपको। सबसे पहले सोने सिक्के किसने जारी किए? कुषाणों ने। और सबसे पहले राजाओं के नाम वाले सिक्के किसने जारी किए? यूनानियों ने। तो ये स्टेटमेंट भी क्या है? सही है। उत्तर क्या हो जाएगा आपका? सी, क्योंकि हमको गलत कथन छांटना था, सही नहीं वाला। इसके बाद आपका क्वेश्चन देखिए, तो निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। चलिए विचार करते हैं। मिलिंद पन्हों में मिनांडर और नागसेन के बौद्ध धर्म पर जो प्रश्नोत्तर है उसका संकलन है। बिल्कुल सही बात है, मैंने बताया आपको मिलिंद पन्हो जो ग्रंथ है वो मिनांडर हिंदू शासक और एक बौद्ध भिक्षु नागसेन के बीच हुए प्रश्नोत्तर प्रारूप में हुए वाद विवाद पर लिखा गया ग्रंथ है। तो ये बात क्या है? सही है। हेलेनिस्टिक कला का संबंध ईरानियों से था। तो ईरानियों से संबंध बेटा इनका नहीं था, इनका संबंध किससे था? यूनानियों से था, ग्रीक से था। क्योंकि जब सिकंदर का भारत पर आक्रमण होता है तब से ही इस यूनानी कला का प्रभाव भारत पर देखने को मिल जाता है और आगे चलकर हेलेनिस्टिक कला भारत में भी फैल जाती है और यही वो कला है जिसके प्रभाव के स्वरूप आपको अशोक स्तंभों का निर्माण देखने को मिलता है, जिसके प्रभाव के स्वरूप ही मूर्ति कला में गांधार शैली का विकास हमको देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये यूनानियों की कला थी, ना कि ईरानियों की। ठीक है, तो स्टेटमेंट बेटा क्या है? गलत। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, उत्तर क्या हो जाएगा? बी, केवल ए। ठीक है, तो इस तरह से आप इस प्रश्न को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो इस तरह से आपने पोस्ट मौर्य एज के आज कुछ प्रश्नों का अभ्यास किया है। प्रश्नों के अभ्यास के साथ साथ मेरा प्रयास रहता है कि आपके कुछ टॉपिक्स भी रिवाइज हो जाएं ताकि कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाए। तो आई होप वीडियो पसंद आया होगा, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लगातार बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि हम एक एक करके हिस्ट्री के सभी चैप्टर्स को आज इस सेशंस में कंप्लीट करने वाले हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you.